हेलो बच्चों, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ एक और स्टोरी खरगोश और कछुए की। उसे हम ड्रॉ भी करेंगे और मैं आपको वो स्टोरी सुनाऊंगी भी। तो चलिए देर न करिए, जल्दी से लेके आइए अपनी वाइट शीट, पेंसिल, इरेजर। यहाँ पे मैं ब्लैक sketch pen से ड्रॉ करूँगी। सबसे पहले हम ड्रॉ करेंगे tortoise. उसके लिए हमें कर्व लाइन ड्रॉ करनी है जो सी की तरह दिखती होगी। ये देखिए। उसके बाद में नीचे की तरफ हम एक और कर्व लाइन ड्रॉ करेंगे। आप चाहें तो इसे कैपिटल डी की तरह भी बना सकते हैं। ये देखिए, ये कुछ कुछ मुझे पत्ती जैसा दिख रहा है। ये हमारे tortoise का शेल है। इसके बाद हम tortoise की नेक ड्रॉ करेंगे और फिर हेड, जो कि हम कर्व लाइन की मदद से ड्रॉ करेंगे। ये लगभग सी जैसा दिखेगा। नीचे की तरफ भी एक कर्व लाइन, ये इसका माउथ हो गया। नीचे नेक की तरफ से एक छोटी कर्व लाइन और एक और कर्व लाइन और ये माउथ का नीचे वाला हिस्सा। तो इसका हेड बन के रेडी है। अब हम बनाएंगे लेग्स। बहुत ही सिंपल, हमें नीचे की तरफ कर्व लाइन ड्रॉ करते हुए इसके लेग्स ड्रॉ करने हैं और इसके टोज़ भी बनाने हैं। ये हुई कर्व लाइन और इसके अंदर टोज़। लेग्स हमने अभी तीन ही बनाए हैं। अब हम ड्रॉ करेंगे शेल का पीछे की तरफ वाला हिस्सा, जो कि नीचे से हम ड्रॉ करेंगे। और फिर उसकी आईज़ एक सर्कल बनाएंगे, उसके अंदर एक और सर्कल जिसे हम ब्लैक sketch pen से फिल कर देंगे। ये हो गई इसकी आईब्रो और ये नॉस्ट्रिल्स। अब बनाते हैं इसके शेल के ऊपर का डिज़ाइन। तो हमें कर्व लाइन देते हुए रेक्टेंगल बनाने हैं। ये देखिए, ये बन रहे हैं रेक्टेंगल्स जो कि थोड़े कर्व लाइन से बनाए गए हैं। ये इसका शेल बन के रेडी हो चुका है। हमारे tortoise को हम स्पॉटी बना रहे हैं, तो हमने थोड़े से सर्कल शेप के स्पॉट्स डाले हैं, कुछ छोटे और कुछ बड़े। अब बारी आती है हमारे rabbit की। तो rabbit को बनाना तो मैंने इससे पहले वाले वीडियो में भी बताया था, आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं। ये देखिए, कर्व लाइन की हेल्प से ये लगभग सी की तरह ही ड्रॉ होंगी, एक उल्टा सी एक सीधा सी। और ये नंबर थ्री की मदद से हम बना रहे हैं इसका माउथ। ये हुई इसकी नोज़ ट्रायंगल जैसी, और इसकी आईज़ जो कि हम सर्कल की मदद से बनाएंगे, और उसके अंदर हम एक और सर्कल जो कि हम ब्लैक sketch pen से फिल कर देंगे। ये हुआ उसका माउथ।
और ये इसके दांत। अब बनाएंगे हम इसके लॉन्ग ईयर्स, वो भी लहराते हुए, क्योंकि हमारा rabbit दौड़ रहा है। ये हुआ इसका नीचे का पार्ट और ये इसके लेग्स। देखो दौड़ता हुआ rabbit. और ये हुई इसकी छोटी सी टेल, एक और लेग। यहाँ पे थोड़े से इसके बाल दिखा देते हैं और इसकी आईब्रोज। और ये ड्रॉ कर रहे हैं हम इनका रास्ता जिस पे ये दौड़ लगा रहे हैं। यहाँ पे हम थोड़ी बहुत घास या फिर पत्थर या कुछ और भी ड्रॉ कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने थोड़ी घास ड्रॉ की है और कुछ पत्थर। अब हम कुछ इस तरह से लाइन ड्रॉ करेंगे जिससे लगेगा rabbit बड़ी तेज़ी से दौड़ रहा है। और ये हमारा tortoise धीरे धीरे चल रहा है। इसके एक और लेग को ड्रॉ कर देते हैं जो पीछे से दिख रहा है। चलिए अब बारी आती है कलर की और स्टोरी की भी। एक वक्त की बात है, किसी घने जंगल में एक खरगोश रहता था जिसे अपने तेज दौड़ने पर बहुत घमंड था। उसी जंगल में जो दिखता वो उसी को अपने साथ दौड़ लगाने के लिए चुनौती दे देता। दूसरे जानवरों के बीच वो हमेशा खुद की तारीफ करता, कई बार दूसरों का मजाक भी उड़ाया करता था। एक बार उसे एक कछुआ दिखा। उसकी सुस्त चाल को देखते हुए खरगोश ने कछुए को भी दौड़ लगाने की चुनौती दे दी। कहा, अरे मुझसे दौड़ करोगे क्या? कछुए ने खरगोश की चुनौती मान ली। बोला, हाँ हाँ क्यों नहीं, मैं तुम्हारे साथ दौड़ करने के लिए तैयार हूँ। जंगल के सभी जानवर कछुए और खरगोश की दौड़ देखने के लिए जमा हो गए। दौड़ शुरू हो गई और खरगोश तेजी से दौड़ने लगा। यह मैं तो बहुत तेज दौड़ रहा हूँ। अरे कछुआ, तुम क्या समझते हो, बड़े आए मुझसे दौड़ लगाओगे? मैं भी, मैं, मैं अरे ये तो बहुत ही तेजी से दौड़ रहा है। कछुए की हालत खराब होने लगी और उधर rabbit दौड़ता ही जा रहा था। ये मुझे हराएगा। और इस तरह से rabbit काफ़ी आगे निकल गया। तब देखा rabbit ने, अरे ये तो बहुत दूर है, मैं थोड़ा सुस्ता लेता हूँ। उधर कछुए की जान निकले जा रही थी। वो धीरे धीरे चल रहा था, हाँफ रहा था, लेकिन रुका एक बार भी नहीं।
मुझे जीतना होगा। हाँ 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 मैं कोशिश कर रहा हूँ। हाँ हाँ मेरे पापा ने बोला है, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। और इस तरह से कछुआ धीरे धीरे चलता रहा और उधर rabbit सोता रहा। और कुछ देर बाद कछुआ rabbit से आगे निकल गया और rabbit सोता ही रह गया। कछुआ आ, मैं जीत गया, मैं जीत गया। अरे ये कौन जीत गया? कौन चिल्ला रहा है? अरे मैं मैं तो सोता ही रह गया। और देखा बच्चों, वो rabbit तो सोता ही रह गया और हार गया। उधर कछुआ धीरे धीरे लगातार चलता रहा और उसकी जीत हो गई। तो देखा बच्चों आपने, जो धैर्य और मेहनत से काम करता है उसकी जीत पक्की होती है, और जिन्हें खुद पर या अपने किए हुए कार्य पर घमंड होता है उसका घमंड कभी न कभी टूटता ज़रूर है। मुझे आशा है कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया हो तो please like, subscribe and share करना ना भूलें। Thanks for watching my video.